राम आएंगे तो यंगे ना सजाएंगे धीप जला के दीवाली हम मनाएंगे धीप जला के दीवाली हम मनाएंगे राम राम खाएंगे तो हाथों से खिलाएंगे सब के साथ हम गाना चाहते हैं हम याद करते हैं जो इस देशी नहीं दुनिया में जहां भी सनातन सनातनी लोग हैं वो भी और जो सनातनी नहीं थे सनातन को समझ गए हैं वो भी एक ही बात कह रहे हैं कि मेरी जो बड़ी के भाग अब खुल जाएंगे राम आएंगे मेरी के भाग आज भुल जाएंगे राम आएंगे राम आएंगे आएंगे राम आएंगे राम आएंगे राम आएंगे राम आएंगे सारे सारे दुनिया के भाग अब जाग जाएंगे राम आएंगे सारे दुनिया के भाग अब जाग जाएंगे राम आएंगे राम आएंगे तो यंग ना सजाएंगे राम आएंगे तो यंग ना सजाएंगे दीप जला के दीवाली हम मनाएंगे राम खाएंगे तो हाथों से खिलाएंगे मेरे जन्मों मेरे जन्मों के पाप सारे धुल जाएंगे राम खाएंगे मेरे जन्मों के पाप सारे धुल जाएंगे राम खाएंगे गुरू रूप में राम मेरे आएंगे माता पिता रूप में भी राम आएंगे ये भूलना नहीं है ये याद रखिएगा कि राम इश्वर भी है राम मानों भी है राम स्रिष्टी भी है राम स्रष्टा भी है राम द्रिष्टी भी है राम द्रष्टा भी है राम के जीवन से कुछ चुरा लीजिए और थोड़ी थोड़ी मर्यादा को और बढ़ा लीजिए गुरु रूप मेराम मेरे आएंगे माता रूप मेराम मेरे आएंगे मेरे जन्मों के साथ सब जाग जाएंगे जाग जाएंगे राम आएंगे ये जो शब्द है साध ये अपनी स्रद्धा लगी होते हैं भोजपूरी में हम नहीं कह रहे हैं साध के साध लागल बट बहुत साल से साध लागल है कि राम जी आहीं है राम जी के मंदर बनी अजुध्या जी में अब तो अजुध्या जी सीधे एयरपोर्ट बन गई और एयरपोर्ट के नाम रखाईल महरसी बालमी की अजुध्या था बालमी की जी ने राम को उतारा है तुलसी नास जी के लेकनी में सारा है हम गुरु भगतों के भाग जाग जाएंगे राम आएंगे हम गुरु भगतों के भाग जाग जाएंगे राम आएंगे एक बार दोनों हाथ उठाईएगे सबके हाथ उठने चाहिए सबके तालियां बजे और सब लोग मिलके गाएंगे मेरी जोपड़ी के भाग मेरी जोपड़ी के भाग सब जाक जाएंगे राम आएंगे राम आएंगे राम आएंगे सियावर राम चंद्र भगवान की सद गुरुदेव भगवान की धर्म की अधर्म का प्राणियों में विश्व का हमारे गुरुजी की सदा जय हो जय हो जय हो एक बार गुरुजी की उस सारी बातों को याद करिये जो हमारे आपके साथ वो पल बीटते हैं हम तो गुरुजी को प्रणाम करते हैं दंडवत प्रणाम करते हैं लेकिन जब गुरुजी आपको गले से लगा लेते हैं तब हमें विश्वास होता है जो हम तोड़े दिर पहले कह रहे थे पमन भाईया भाईया बाप रे बाप रे बाप रे इकोन गुना हदादा छोट भाई के भी भाईया कहल जला राम जी ने कई बार कहा लक्षमण भाईया बोलो न रोवे ने रगुराई यह इसने बहुत अच्छा है एक भजन गाया गुरुजी रोवे ने रगुराई जब लक्षमण जी को शक्ती लगती है वैसे तो भोजपुरी जितने लोग आते हैं सबकाप पर हमरा बहुत कई हमार दोस्त जिसे अभेष सिना जी तो करें पंकश तिवारी आईल बाड़े वह बहुत बिद्वान आदमी हमें गुरुजी पंकश तिवारी कहा बड़े पंकश पंकश कहा गई और यहां रंजीत सिंग के देखा तनिहम गुरुजी यह हमार बड़ा प्रीभाई हमा यह दिल्ली के हमा वैसे तो बिहार के हो लेकि बिहार के लोग बहुत दिल्ली वाला हो गिलवाट यह अच्छा यह बलिया के हमा वो बिहारे में आवे ला तो पंकश जी आ गए न आप मेरे तरफ से प्रणाम करिए गुरुजी को गुरुजी यह बहुत गुणी व्यक्ति हैं और गाजीपुर के पास